मैं आशिश्ट राथी, रिजल्ट गुरू 2.0 पर एक बर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ। जैसे कि आप सभी को पता है कि SSC GD के पेपर का आखरी दोर चल रहा है और 14 फैब को वैलेंटाइन डे के साथ आपका एक्जाम भी कम्पलीट हो जाएगा। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD 2022 की कट ओफ क्या रहने वाली है। जैसे कि आप सभी को पता है मैंने पिछले दो महीने पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने SSC Seasal Tier 1 की expected कट ओफ बताई थी और जैसा SSC Seasal Tier 1 का result आया कट ओफ गई आपकी 114.27 और मैंने कट ओफ बताई थी अपने वीडियो में 115 यानि कि 100% ये प्रोफ हो चुका है कि जो कट ओफ आपको बताई जाएगी उसी के इर्द गिर्द आपकी कट ओफ जाएगी तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर GD की कुछ डाटा के साथ कट ओफ के बारे में बात कर लेते हैं तो SSC GD कॉंस्टेबल 2022 से इसका एक्जाम आप लोग जो हो है उसमें एक्सेक पेक्ट कट ओफ हम लोग यहाँ पर देखते हैं ठीक ना अगर हम लोग यहाँ पर बात करें जिसमें आप लोग देख पा रही हो अगर SSC G GD 2022 की वेकंशी की के बारे में मैं बात करूँ तो बेटा 2021 में आपकी Numbers of Vacancy 25281 और 2022 में आपकी वेकंशी इस बार है updated वेकंशी जो अभी आई है चार दिन पहले नोटिफिकेशन चालीस अजार 435 आप लोगों की वेकंशी है और 2021 में आपके फिम भरे गए थे 71 लाग form fill up करे थे बच्चों ने लेकिन इस बर server down रहने की वज़े से कम number of form भरे गई है और 54 लाग form भर पाई है वेकेंसी just double हो चुकी है और form की संख्या या पर इस बर आपकी कम है यानि कि 54,000 लोगों ने application form भरे है और आपकी वेकेंसी है 44,435 अब आगे देख लेते हैं कुछ और data के साथ अगला जो data है कि exam pattern क्या है 2022 में क्या आपका exam pattern रहा अगर मैं 2021 की बात करूँ तो 2021 में आपके 100 questions आते थे और इन 100 questions को करने के लिए आपको 2021 में 90 minutes का time मिलता था जबकि 2022 में पूरा pattern change कर दिया गया है जिसमें 2022 में number of questions हो चुके है 80 और आपको exam को करने का समय मिल रहा है 60 minutes यानि की 80 सवाल को आपको 60 minutes में यहापर करना है तो एक तरीके से आपने देखा होगा CGL में आपके 100 questions के लिए 60 minutes का समय मिलता है इस पर GD में भी 80 questions के लिए 60 minutes का समय दे दिया यानि की इस बार आपको speed को बढ़ाना पड़ेगा चलिए आगे कुछ और data हमारे पास जो है उसको देख लेते हैं तो बैटा यहाँ पर देखते है GD 2022-23 में questions attempts यानि की बच्चों ने कितने-कितने questions attempt करे हैं तो सबसे ज़्यादा बच्चों ने 50-60 questions के बीच में attempt करे हैं और उन बच्चों की संख्या है 65% यानि हाँ बिल्कुल 65% बच्चों ने 50-60 questions के बीच में number of questions को exam में attempt करा है इसके बाद देखते है 50 से कम कितने बच्चों ने questions attempt करे हैं तो ऐसे बच्चे है 15% अब इसके बाद 70-80 questions कितने बच्चों ने attempt करे हैं तो ऐसे बच्चे निकल कर आई है केवल और केवल 4% 65-70 questions कितने बच्चों ने attempt करे हैं तो ऐसे बच्चे निकल कर आई है केवल आपके 7% और जिन बच्चों ने 60-65 के बीच में questions को attempt कर आई तो ऐसे बच्चे निकल कर आई ह केवल 10% ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला डाठा कुछ इस तरीके से है कि SSC GD 2022 थे इसमें section wise attempt क्या आप लोगों का रहा है अगर मैं हापर reasoning के section की बात करूं तो reasoning में attempt आपका रहा है 16-18 question अगर number की बात करूं तो number आ रहे हैं आपर 34 ठीक है न अगर मैस की बात करूं तो मैस में 13-15 question बच्चों ने attempt करे हैं number बन रहे हैं यहां पर 28, अगर GKS की बात करों तो 12 से 14 बच्चों ने यह अपर attempt कर रहे हैं, तो number बन रहे हैं, तो number बन रहे हैं 26, अगर Hindi या English की मैं बात करूं, तो 14 से 16 बच्चों ने अटेम्ट करे हैं और number बन रहे हैं आपके 30, यानि कि अब हम लोग चलते हैं GD की final cutoff के बारे में और हम अलग-अलग cutoff यहां पर देखेंगे male candidate की cutoff क्या हो सकती है और female candidate की cutoff क्या हो सकती है चलिए बढ़ते हैं जिसका आपको बेसवरी से हैं इंतिजार वो आच चुकी है आपकी expected cutoff for male candidates तो यहां पर जो आपकी cutoff जाएगी UR category की cutoff जाएगी आपकी 110 ठीक है ना अगर OBC की बात करें तो cutoff जाएगी आपकी 105 इसके बाद अगर EWS की बात करें तो cutoff जाएगी आपकी 100 और कटोब जाएगी 95 अगर EWS स्ट केटेगरी की बात करें कटोब जाएगी 90 अगर एक सर्विस्मेंड की बात करें तो cutoff जाने वाली आपकी 60 नंबर यह कट्टोब किस नमबर यह कट्टोब जाएगी यह कट्टोब जाएगी आपकी 160 नंबर में से इस बर 80 question परतिय कोश्टन 2 तो नंबर का है यानि कि 160 में से इतने नंबर आपकी कटॉप जाएगी और इस कटॉप में आपको प्लस माइनस फाइव कर लेना है यानि कि जैसे 110 है तो 105 से 15 वाले बच्चे बिल्कुल सेफ है सेलेक्शन लेकर मानेगे इस बर ठीक है अब इसके बाद मैं दिखाऊंगा आप को फीमेल की कट will की किया हो सकती है तो यहां पे फीमेल की कट ऑफींश सकती है तो फीमेल की कट ऑप इस तरीके से है जो जे enthusiail की का आप जा सकती है उसके पूरे बुरे चांस है यानि की कि 78 इसमें आपको प्लस माइनस 5 और कर लेना है ठीक है ना तो यह रही इस बार की SSC GD के आप लोगों की expected को ठीक है ना तो इतनी ही जाएगी जित मच्चों के इस तरीके से marks आ रहे हैं तो बिल्कुल तयार हो जाएए अपने फिजीकल के लिए और इस बार आपका SSC GD में selection होने वाला है इसी तरीके की information जानने के लिए अपने परिवार result guru 2.0 के साथ जुड़ना मत भूलिएगा और आगे की वीडियो मैं आप लोगों के लिए इस तरीके के लेकर आता रहूँगा थैंक्यू सो मच धन्यवाद